Hello friends, welcome back to my channel dental maestro. आज हमारे वीडियो का टॉपिक है reflexes present at birth to assess the normal growth. Dentistry से जुड़े हुए लोगों को ये जानना बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है कि ये जब भी वो बेबी को ट्रीट करें तो बेबी की नॉर्मल ग्रोथ है या नहीं है। इन्हीं रिफ्लेक्सेस से पता चलता है कि बेबी की ग्रोथ नॉर्मल ग्रोथ है। तो आइए स्टार्ट करते हैं हम अपनी वीडियो। अब बात आती है कि ये रिफ्लेक्स है क्या। किसी भी चीज़ को लेके हमारी बॉडी का जो रिस्पॉन्स होता है बिना सोचे समझे, उसको हम रिफ्लेक्स कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल, जैसे कोई गर्म प्रेस है, हम ऑटोमेटिकली हमने गलती से हाथ लगा दिया तो हम उसको वापस खींच लेते हैं, तो ये हमारे ब्रेन से इंफॉर्मेशन जाती है कि ये गलत हो रहा है, तो हम तुरंत हाथ हटा लेते हैं। तो इसी चीज़ को हम रिफ्लेक्स बोलते हैं। इस वीडियो के थ्रू हम कुछ रिफ्लेक्सेस के बारे में जानेंगे जो कि ये हमें बताते हैं कि ये बेबी की नॉर्मल ग्रोथ चल रही है। आइए स्टार्ट करते हैं हम general body reflexes. तो सबसे पहला आता है वॉकिंग या स्टेपिंग रिफ्लेक्स। आपने ये चीज़ नोटिस की होगी, जब भी आप बेबी का पैर किसी काउच पे या फिर किसी सरफेस पे रखते हैं तो बेबी चलने की कोशिश करता है, तो ये हमें शो करता है कि ये बेबी की नॉर्मल ग्रोथ है। नेक्स्ट आता है हमारा लिम्ब प्लेसमेंट रिफ्लेक्स। जब भी आप बेबी का लेग का फ्रंट पार्ट या फिर हैंड को आप किसी सरफेस के एज पर रखते हैं तो बेबी क्या कोशिश करता है, उस पर रखकर ऊपर बढ़ाने के लिए चलने की कोशिश करता है, तो इसको हम बोलते हैं लिम्ब प्लेसमेंट रिफ्लेक्स। नेक्स्ट है हमारा babinski reflex. जब भी हम बेबी के फुट मतलब तलवे को थोड़ा सा किसी चीज़ से स्ट्रोकिंग करते हैं, मतलब ऊपर से नीचे तक कोई स्ट्रोकिंग करते हैं, तो क्या होता है, जो उसका टो है, अंगूठा है, वो ऑटोमेटिकली मूव करने लगता है, फ्लेक्शन करने लगता है। तो उस चीज़ को हम ये साइन में मानते हैं कि ये हमारा नॉर्मल रिफ्लेक्स है और इस रिफ्लेक्स को हम बोलते हैं babinski reflex. नेक्स्ट आता है parachutereflex. ये रिफ्लेक्स जनरली छः से नौ महीने के बच्चों में होता है और हो सकता है आगे तक भी रहे। तो इसमें क्या होता है, किसी बच्चे को आपने उठाया और सडनली नीचे की तरफ छोड़ा तो उसके जो आर्म्स हैं वो खुल जाते हैं और वो अपने आप को बचाने की कोशिश करता है, तो इसको हम डिफेंसिव रिएक्शन बोलते हैं। यदि ये बच्चे की नॉर्मल ग्रोथ है तो उसका रिस्पॉन्स इस तरीके से होगा, लेकिन यदि किसी बच्चे में ये रिफ्लेक्स एब्सेंट है या फिर प्रॉपर नहीं है तो हो सकता है कि वो बच्चा जो है वो सेरेब्रल पाल्सी का पेशेंट हो। तो यही सारी चीज़ें हमें बताती हैं कि बच्चे में नॉर्मल रिफ्लेक्स है या नहीं, बच्चे की नॉर्मल ग्रोथ है या नहीं। नेक्स्ट रिफ्लेक्स है पाल्मर ग्रास्प रिफ्लेक्स। इसमें क्या होता है, यदि आपने किसी बेबी के हैंड के पास अपनी फिंगर ली या फिर कुछ इरिटेट किया तो उसको पकड़ने की कोशिश करता है, तो ये हाथ में और पैर में दोनों में होता है और ये जो रिफ्लेक्स है जनरली 24 मंथ्स में डिसअपियर हो जाता है, जैसा कि आप इस वीडियो में देख सकते हैं। यदि ये नहीं हो रहा है डिसअपियर, यानी कि वहाँ कोई प्रॉब्लम है, सेरेब्रल पाल्सी की प्रॉब्लम भी हो सकती है या फिर हेमीप्लेजिया की। तो हमें ये चीज़ें बहुत ध्यान से एसेस करनी है कि बेबी की नॉर्मल ग्रोथ है।
नेक्स्ट आता है हमारा landaureflex. ये रिफ्लेक्स नॉर्मली तीन महीने से एक साल के बच्चे में देखने को मिलता है। इस रिफ्लेक्स को चेक करने के लिए क्या करना होता है कि बेबी को हमें वर्टिकल सस्पेंशन पोजीशन में लेना होता है। फिर उसमें ये चेक करना होता है कि बच्चे का यदि हेड भी फ्लेक्स हो रहा है तो हिप्स, नीज एंड एल्बोज भी फ्लेक्स हो रहे हैं, तो ये हमारा landaureflex हो गया, जैसा कि आप इस वीडियो में देख सकते हैं। नेक्स्ट आता है हमारा एसिमेट्रिक टोनिक नेक रिफ्लेक्स। जब भी कोई बेबी रेस्ट की पोजीशन में होता है, मीन्स रो नहीं रहा है, तो क्या होता है कि यदि वो बीच बीच में अपनी करवटें चेंज कर रहा है तो जिस साइड उसका फेस होता है उस साइड की जो आर्म होती है वो दूर होती है और दूसरी साइड की जो होती है वो फ्लेक्शन होता है, मीन्स वो उसके पास होती है। और उसी तरीके से उसका नी भी बेंड होता है, मीन्स जहाँ पर फ्लेक्स्ड आर्म है वहीं पे फ्लेक्स्ड लेग होता है। ये रिफ्लेक्स जनरली दो से तीन महीने के बाद डिसअपियर हो जाता है। नेक्स्ट रिफ्लेक्स है हमारा moro reflex. Moro reflex में क्या होता है कि हमने किसी बेबी को झटके से उठाया एकदम से, तो उसके दोनों आर्म्स या पैर दोनों ही एकदम से खुल जाते हैं, उसको ये लगता है कहीं मैं गिर गया तो, तो ये हम जनरली मसल की टोनिसिटी चेक करने के लिए ये, ये रिफ्लेक्स हमें मसल की टोनिसिटी बताता है कि नॉर्मल ग्रोथ है या नहीं या फिर कोई प्रॉब्लम है। ये रिफ्लेक्स जनरली दो से तीन महीने के बाद डिसअपियर हो जाता है। नेक्स्ट आता है startle reflex. It is very closer to Moro reflex. Moro reflex में क्या था कि सडन मूवमेंट हुआ जिसमें बेबी की आर्म्स एक्सटेंड हुई। इसमें क्या होता है, सडन नॉइज होता है, नॉइज हुआ या कोई स्टिमुलस हुआ जिसकी वजह से बेबी की आर्म्स खुल जाती हैं, तो ये हम startlereflex है। मैंने लाइव एग्जाम्पल के थ्रू आपको सारे रिफ्लेक्सेस समझाने की कोशिश की है, फिर भी आपको कोई क्वेरी है, कोई क्वेश्चन है तो आप मेरे कमेंट बॉक्स में मैसेज ड्रॉप कर सकते हैं। Thank you for watching my video and don't forget to like, subscribe and share. Bye bye, take care.